एक गाव में हरिया नाम का एक गरीब किसान रहता था उसके परिवार में उसकी पतनी और एक छोटी बेटी थी जिसका नाम था संगीत सुमन हरिया की अपनी कोई जमीन नहीं थी इसलिए वह दूसरों की जमीन पर खेती करता और जो कुछ पैसे मिलते उससे अपने घर का गुजारा करता था पिछले कुछ दिनों से हरिया को गाव में कहीं भी काम नहीं मिल रहा था जिससे वह बहुत परेशान सिंगीत था आज कुछ कमा के लाए हो या नहीं घर में खाने के लिए और कुछ नहीं बचा है बस थोड़े से दाल चावल बचे थे उसकी मैंने खिचडी पका दी है पिछले कई दिनों से गाव में कोई काम नहीं मिल रहा है लोगों का कहना है कि अभी इस महीने उनके पास करवाने को कोई काम नहीं है जब फसलों की कटाई शुरू होगी तब काम मिलेगा अब मैं तो यह सोचकर परेशान हूँ कि इस महीने अगर कोई काम नहीं मिला तो सब के खाने पीने का जुगाड मैं कैसे करूँगा आप चिंता मत करो भगवान हमारी मदद जरूर सिंगीत करेंगे पापा इस बार गाव में जो मेला लगेगा उसमें आप मुझे गुडिया दिलाओ गाना अगली बार तो आपने यह कहा था कि अभी मैं बहुत छोटी हूँ अगले साल तक मैं बड़ी हो जाऊंगी अब तो मैं बड़ी हो गई हूँ तो अब तो मुझे गुडिया दिलाओ न हम बेटा इस साल में तुम्हें जरूर गुडिया दिलाओंगा अब चलिए खाना खालीजिये ठंडा हो रहा है सिंगीत सरला तुम भी आकर खाना खालो जी आप खालीजिये मैं थोड़ी देर बाद खालूंगी हरिया और उसकी बेटी दोनों खाना खालेते हैं तब ही उनके दर्वाजे पर एक संत की दस्तक होती है कोई तो कुछ खाने को दे दो भगवान तुम्हारा भला करेगा संत की आवाज सुनकर हरिया और उसकी पतनी बाहर आते हैं बेटा क्या तुम्हारे पास खाने को कुछ है बाबा हमारे पास तो खुद के खाने के लिए भी ठीक से खाना नहीं हो पाता हम आपको कहां से देंगे थोड़ी से खिचडी पकाई थी वह भी मैं अभी खा लिया हूँ अब हमारे पास कुछ भी नहीं है रुकिये बाबा अभी मेरे हिस्से का खाना बचा हुआ है मैं अभी लेकर आती हूँ पर सरला तुम अगर यह खाना बाबा को दे दोगी तो तुम क्या खाओगी बर्तन में तो बस थोड़ी से ही चावल बचे है आप इसकी चिंता मत कीजिए मैं भूखी रह लूँगी लेकिन अपने घर के आंगन से मैं किसी संत को भूखा नहीं जाने दे सकती इससे मुझे पाप लगेगा ठीक है सरला जैसी तुम्हारी इच्छा सरला अपने हिस्से का खाना लाकर बाबा को दे देती है और बाबा उस खाने को खा लेते है बेटा तुमने मेरी भूख मिटाई है मैं तुम्हारा बहुत आभारी हूँ एक भूखे व्यक्ती को खाना खिलाना सच में पुन्य का काम होता है और यह पुन्य तुमने आज कमा लिया है बेटी मेरे पास तुम्हें देने को कुछ नहीं है लेकिन यह एक अंगूठी है इसे अपने पास रखो यह तुम्हारी बहुत मदद करेगी पर याद रखना रात के समय इसे मत पहनना रात में इसकी शक्ति बढ़ जाती है जो तुम्हारी उंगली सहन नहीं कर पाएगो धन्यवाद बाबा हम आपकी आज्या का पालन करेंगे संगीत संत के जाने के बाद हरिया अंगूठी को देख कर सरला से कहता है इस अंगूठी में ऐसा क्या है जो बाबा ने हमें इसे देने के लिए चुना शायद ये हमारे अच्छे कर्मों का फल है आपने सुना तो होगा न हमारे अच्छे और बुरे कर्मों का फल हमें जरूर मिलता है चलिए अब अंदर चलते हैं पर सरला अपने हिस्से का खाना तो तुमने बाबा को दे दिया अब तुम क्या खाओगी काश हमारे पास थोड़े से और चावल होते जैसे ही हरिया यह बात कहता है अंगूठी में एक चमक सी उठती है और हरिया के सामने तुरंत एक चावल की प्लेट आ जाती है सरला यह देखो जैसे ही मैंने चावल का नाम लिया यहाँ चावल प्रकट हो गया यानि कि यह अंगूठी सच में जादूई है इससे हम कुछ खाने को मांग सकते हैं अरे वाह के कहते ही फिर से अंगूठी में एक चमक सी उठती है और हरिया के सामने पूरी सबजी की प्लेट आ जाती है उसको देखकर सरला और हरिया बहुत खुश हो जाते हैं अरे वाह कितने दिनों बाद आज पूरी सबजी देखने को मिली है चलो अब बैठ कर इसे खाते हैं ऐसे वह सभी उस दिन भर पे भोजन करते हैं अगले दिन सुभह पापा आज गाव में बहुत बड़ा मेला लगने वाला है मैंने अपने दोस्तों से सुना था आज आप मुझे गुडिया दिलाओ ना हाँ मेरी प्यारी गुडिया प्यार हो जाते हैं फिर हरिया अंगूठी से कुछ पैसे मांगता है और उसके हात में पैसे आ जाते हैं और फिर वह सब मेले की ओर निकल पड़ते हैं उस गाव में हर साल एक बहुत बड़ा मेला लगता था जिसमें दूर दूर के गाव से व्यापारी आते थे उस मैले में तरह तरह की चीज मिलती थी पापा, देखो, गुडिया की दुकान मुझे गुडिया दिला दो ना भाईया जरा यह वाली गुडिया दिखाना ये मेरी प्यारी गुडिया ये तुम्हारे लिए पापा, ये तो बहुत ही सुन्दर गुडिया है भाईया कितना दाम है इस गुडिया का जी पचास ये लो भाईया, इस गुडिया के पैसे सरला तुम भी अपने लिए कुछ पसंद कर लो वहां देखो, कितनी सुन्दर साडी की दुकान है चलो वहां से तुम्हारे लिए साडियां भी पसंद करते हैं भाईया, जरा वह वाली साडि दिखाना अरे भाईया, वह साडि बहुत महंगी है, तुम उसे नहीं खरीद पाओगे, कोई सस्ती सी साडि देखलो अरे नहीं भाईया, हमें वही साडि देखनी है, आप वही साडि दिखाओ, सरला तुम्हें ये साडि कैसी लगी? ये साडि तो बहुत अच्छी है पर महंगी भी बहुत होगी सरला तुम इसकी चिंता मत करो, बस तुम ये बताओ तुम्हें, ये साड़ी पसंद तो है न? हाँ जी, साड़ी तो बहुत पसंद आई भाईया, इस साड़ी का क्या दाम है? ये पंद्रह सो की साड़ी है, ठीक है? भाईया, ये लीजिए, पंद्रह सो, और ये साड़ी हमारे लिए पैक कर दीजिए, हरिया साड़ी को खरीद लेता है हरिया ने उस मेले में से और भी काफी सारे सामान खरीदे इस मेले में रामचंद्र के दो नौकर, मोहन और प्यारे भी आए हुए थे रामचंद्र गाव का सबसे अमीर सेठ था और मोहन और प्यार उसके नौकर जब मोहन और प्यारे ने हरिया को बहुत सारा सामान खरीदते हुए देखा तो वे दोनों आश्वर्य में हो जाते हैं मोहन ये देख ये तो वही हरिया है ना जो अकसर अपने गरीबी पर पूरे गाव घर में रोता रहता है ये देख कैसे सामान खरीद रहा है आखिर इसके पस इतने सारे पैसे कहां से आए हाँ प्यारे ये तो वही गरीब किसान हरिया है अभी दो दिन पहले ही तो यह सेट जी से काम मांगने आया था पर सेट जी ने इसे काम देने से मना कर दिया था चल उसी से पूछ कर देखते हैं दोनों हरिया के पास आते हैं और भाई हरिया कैसी चल रही है? खरीदारी लगता है बहुत सामान खरीदा है आज पापा, आज तो मेरे पास बहुत सारे खिलोने हैं, अब मैं अपने दोस्तों को ये खिलोने दिखाऊंगी मेरे पास. अब ही बहुत सारे खिलोने हो गए हैं, हाँ बेटा क्यों नहीं, अवस्से तुम्हें जो भी चीज चाहिए तुम अपने पापा से मांग लेना वह तुम्हें मना नहीं करेंगे। इस तरह हरिया के दिन हसी खुशी गुजर रहे थे। ने अंगूठी की मदद से अपने घर क के हालातों को सुधार लिया और अंगूठी से कुछ पैसे मांग कर गांव में उसने एक कपड़े की दुकान खोली। दुकान खोलने के साथ ही हरिया की दुकान चल पड़ी। उसकी दुकान पर तरह-तरह के कपड़े थे, एक से बढ़कर एक। यह सब हरिया ने उस गरीब था अचानक से आमीर हो गया है और उसने गाव में एक बहुत बड़ी कपड़े की दुकान खोली है। अरे भाई मैंने सुना है कि हरिया ने गाव में कोई दुकान खोली है हाँ भाई मैंने भी सुना है हरिया ने बहुत बड़ी दुकान खोली है अरे भाई मैं तो उसकी दुकान को देख कर भी आया हूँ हरिया ने वाकई में बहुत बड़ी दुकान खोली है और उसके पास में एक बहुत बड़ी कपड़े की दुकान खोली है है भगवान काश मेरे पास भी इतने पैसे होते तो मैं भी अपना कोई छोटा सा कारोबार खोल लेता अरे भाई पैसे नहीं है तो तुम अब हरिया से उधार ले लो हरिया दिल का बहुत नेक इंसान है वह तुम्हें जरूर उधार दे देगा हाँ तुम ठीक कहते हो मैं हरिया से एक बार बात करके देखता हूँ यार कुछ पैसे तो मुझे भी चाहिए थे मुझे भी अपना छोटा सा कारोबार शुरू करना है क्यों ना हम कल हरिया से बात करके देखें क्या पता हरिया ही हमारी कुछ मदद करद वह लोग इतनी बातें कर ही रहे थे तभी उन्होंने देखा कि हरिया वहीं से गुजर रहा था रामू ने हरिया को आवाज लगाई अरे हरिया भाई कहां जा रहे हो कहीं नहीं भाई बस तुम्हारे पास ही आ रहा था बहुत दिन हो गए थे तुमसे मिले सोचा तुमसे भी मिलता आउं हरिया भाई मैंने सुना है कि तुमने कपड़े की बहुत ही बड़ी दुकान खुली है हाँ भाई, बस इसी बारे में मैं तुम्हें बताने आया था मैंने एक कपड़े की दुकान खोली है और अब उस दुकान से मेरी अच्छी कमाई हो रही है पर तुमने दुकान कैसे खोली तुम्हारे पास इतने पैसे कहां से आये देखो भाई यह बात मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि तुम मेरे दोस्त हो और मुझे तु हां मैंने ने उसी से वह दुकान खोली है और मैं यहां तुम्हारे पास इसलिए आया हूँ कि तुम भी अगर अपना कोई कारोबार शुरू करना चाहते हो तो बेजजग आकर तुम मुझ से पैसे ले सकते हो मैं तुम्हें कारोबार खोलने के लिए पैसे टूंगा ठीक है हरिया भाई हम किसी को नहीं बताएंगे इस तरह हरिया ने गाव वालों की मद्द की और सभी को कारोबार खोलने के लिए पैसे दिये अब गाव के लोगों ने भी अपना-अपना कारोबार खोला अब यह बात धीरे धीरे गाव के अमीर सेठ रामचंदर तक भी पहुँच जाती है अब सुने में आ रहा है कि गाव में उसने एक नई दुकान खोली है हाँ सेठ जी मैंने तो देखा भी है बहुत ही सुन्दर दुकान है उसकी एक से एक डिजाइन के कपड़े हैं उसकी दुकान में मोहन जरा पता तो कर आखिर उस गरीब हरिया के पास इतने सारे पैसे कहां से आ रहे हैं आखिर ऐसी कौन सी लौटरी लगी है उसके हाथ में जो कुछ ही दिन में वह इतना माला माल हो गया है रामचंद्र की कहे अनुसार उसके दोनों नौकर अब हरिया पर नजर रखने लगते हैं हरिया कब जाता है, कब घर आता है इन सब पर उन दोनों आदमियों की नजर थी एक दिन जब हरिया रात के समय घर आता है तब मैं दोनों आदमी चूपके से उसके घर के पास खड़े हो जाते हैं वह देखते हैं कि रामू अपने हाथ में से अंगूठी निकाल रहा है और अपनी पत्नी से कह रहा है सरला, अभी मैं इस अंगूठी को निकाल देता हूँ क्योंकि अब मेरा कारोबार भी काफी अच्छा चल रहा है तो अभी हमें इस अंगूठी की जरूरत नहीं है मैं सोच रहा हूँ कि इस अंगूठी को मुझे किसी जरूरत मंद को दे देना चाहिए जो मेरी ही तरह गरीब और इमानदार हो जो इस अंगूठी का सही इस्तिमाल करें हाँ जी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं यह अंगूठी हमें किसी ऐसे ही इनसान को देनी चाहिए रामचंद्र के दोनों नौकर यह सारी बात रामचंद्र को बताते हैं हाँ सेड़ जी उनके पास एक अंगूठी है उसके बारे में वह लोग बातें कर रहे थे कि उस अंगूठी ने उनकी किस्मत बदल दी अच्छा तो यह बात है लेकिन एक अंगूठी की वजह से ऐसा कैसे हो सकता है क्या वह कोई जादूई अंगूठी है क्या उस अंगूठी ने हरिया को पैसे दिये है डाव इसका पता लगाओ अगले दिन फिर वह दोनों आदमी चुपके से हरिया के घर आते हैं हैं और हरिया और उसकी पत्नी की बातचीत को सुनते हैं सुनिए मुझे एक बहुत ही सुन्दर गुलाबी रंग की साड़ी चाहिए आप इस अंगूठी से मांग लीजिए ना तुम्हारे पास इतनी सारी साड़ीयां तो है फिर तुम्हें गुलाबी रंग की साड़ी क्यों चाहिए और दुकान में भी काफी सारी साड़ीयां रखी है जाकर दुकान में से पसंद कर लो नहीं मेरे पास एक भी गुलाबी रंग की साड़ी नहीं है और मुझे एक ऐसी साड़ी चाहिए जो अभी तक दुकान में भी नहीं है आप इस अंगूठी से गुलाबी रंग की साड़ी मांग कर देखिए ना हरिया अंगूठी से गुलाबी कलर की साड़ी मांगता है और गुलाबी कलर की साड़ी प्रकट हो जाती है, यह देखकर दोनों नौकर बहुत आक्रिय में हो जाते हैं, और यह बातें जाकर वह दोनों रामचंदर सेठ को बताते हैं, अच्छा. तो उस हरिया ने अंगूठी के सामने साड़ी बोला और अंगूठी में साड़ी निकल आई अब तो पक्का हो गया है, वह कोई जादूई अंगूठी है तुमने कहा था कि रात के समय वह हरिया अंगूठी को अपने उंगली में से निकाल देता है हाँ सेठ जी, वह अंगूठी को निकाल कर अपने टेबल पर रख देता है तो ठीक है, उस अंगूठी को हासिल करने का सबसे सही वक्त रात का है मैं रात को ही उस हरिया के घर जाऊंगा ऐसा सोचकर रामचंद्र रात के समय चुपके से हरिया के घर पहुँच जाता है रात के समय वह अंगूठी का तेज बहुत ज्यादा था वह अलग ही चमक रही थी अरे वाह, इस अंगूठी की चमक तो देखो, कितनी जगमगा रही है आखिरकार यही है, वह जादूई अंगूठी जिससे यह हरिया अमीर हुआ है अब मैं अंगूठी को अपने घर ले जाऊंगा और इस अंगूठी की मदद से गाउं का सबसे अमीर आदमी बन जाऊंगा यह सोच कर रामचंद्र उस अंगूठी को वहां से लेकर घर आ जाता है और उस अंगूठी को हाथ में पहन कर अंगूठी से बहुत सारे सोने के सिक्के मांगता है है अंगूठी मुझे बहुत सारे सोने के सिक्के दे दो इतने सोने के सिक्खे की मैं रातो रात बन जाओं। इतने हाथों की पट्टी का देता है और उससे कहता है देखो मैंने तुम्हारी पट्टी तो कर दी है पर तुम्हारे हाथों के जरख्म बहुत गहरे हैं इसे ठीक होने में कम से कम दो महीने का समय लग जाएगा और दो महीने तक तुम्हें अपने हाथों का ध्यान रखना यह सुनकर रामचंद्र बहुत दुखी होता है यह सब उस अंगूठी के वज़ह से हुआ है ना मैं उस अंगूठी को चुराता और नहीं मेरे हाथ का यह हाल होता इतनी जलन हो रही है मेरे हाथ में क्या बताऊं अगर मैं ज्यादा पैसे का लालच ना करके उस अंगूठी को ना लिया होता तो आज मेरे हाथों की ऐसी हालत नहीं होती रामचंद्र उस अंगूठी को हरिया को वापस करने जाता है यह लो हरिया अपनी अंगूठी कुछ वक्त के लि मेरे मन में इस अंगूठी के प्रती लालच आ गया था पर इस अंगूठी ने मुझे अच्छा सबक सिखाया है अब ये अपनी अंगूठी तुम अपने पास रखो मुझे इसकी जरूरत नहीं अब अंगूठी हरियां के पास वापस आ चुकी थी सरला अब वक्त आ गया है कि इस अंगूठी को किसी ऐसे व्यक्ती के हाथ में दिया जाए जिसको इसकी बहुत जरूरत है हमें जल्द ही ऐसे व्यक्ती की तलाश करनी होगी जी हाँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं अब इस अंगूठी को किसी गरीब को देने का सही वक्त आ गया है वह लोग यह बातें कर ही रहे थे कि तभी उनके घर पर एक गरीब बढ़ा व्यक्ती आता है कोई तो कुछ खाने को दे दो भगवान तुम्हारा भला करेगा संगीत सरला बूढ़े व्यक्ती के लिए खाना लाती है बूढ़ा व्यक्ती खाना खाता है खाना खाने के बाद हरिया उस बूढ़े व्यक्ती को वह जादूई अंगूठी दे देता है और उस जादूई अंगूठी की सारी शक्तियों के बारे में भी बता देता है बूढ़ा आदमी बहुत खुश होकर वहां से चला जाता है थोड़ी दूर जाकर वह बूढ़ा आदमी वापस अपने संत के रूप में आ जाता है वह बूढ़ा आदमी और कोई नहीं बलकि वही संत था जिसने हरिया को वह जादूई अंगूठी दी थी और वह अब अपनी अंगूठी वापस लेने आया था हरिया का जीवन अब सुधर चुका था हरिया ने उस अंगूठी की मदद से अपने जीवन को ही नहीं सुधरा बलकि गाव के लोगों के जीवन को भी बहतर